गाउं जासासर में 60 वर्षे पिता से बेटे और भतीजे ने की मारपीट गायल का जिलास पताल में इलाज जारी चुरू जिलेके गाउं जासासर में शुकरवार को 60 वर्षे पिता से उसके बेटे और भतीजे के द्वारा मारपीट करने का मामला सामने आया है गायल को चुरू के राचके भरतिया जिलास पताल के आपात कालिनवार लाया गया जहां चिकित्सकों वे नर्सिंग स्टाफ ने साथ वर्षे विक्ति का इलाज शुरू किया सूचना के बाद अस्पताल चोकी पुलिस ने मामले की जानकारी जुटाई अस्पताल में भरती गायल साथ वर्षे मावीर ने बताया कि वे अपने घर पर खटिया पर बेटा था कि तबी उसका बेटा मुकेश और बतीजा योगेश दोनों वहाँ आए और बिना किसी बात के मुकों से उसके साथ मारपीट शुरू कर दी मारपीट में वे जमीन पर गिर कर गायल हो गया दोनों ने उसे बूरी तरह से मारा जिसकी वज़े से उसके कमर और पेट में दर्द है गायल मावीर ने बताया कि उसका कभी उन से जगड़ा नहीं हुआ था बिना किसी वज़े के दोनों के दोरा उसके साथ मार पीट की गई मावीर ने बताया कि उसका बेटा सरदार शेहर में कैफे में रहता है बेराल गायल का जिलास पताल में इलाज जारी है तो मेरे जास आसर काम में की आदमी रपूद लेगे कर अदमी हो तो तो सरपल ना चार बार सरपल जी बागा नमर लेगे पूस लेगे कि शोग आदमी हो गेम की इसा कड़ी अपना कर्या तो जी करूं तो